इंक्रीज्ड द डेंजर और ये बढ़ता हुआ अंधकार अब खतरे को और बढ़ा दिया। वैसे ही खतरा था, रास्ता अनजाना, समझ में नहीं आ रहा था कहाँ से निकलना है, भूल भुलैया हो गया और अब यहाँ अंधकार होने लगा, खतरा बढ़ गया। And increased also his gloom और चेहरे की उदासी भी अब बढ़ गई। ग्लूम मने उदासी। बढ़ते अंधकार के साथ, उतरते हुए अंधकार के साथ, जाती हुई सूरज की रोशनी और उतरता हुआ अंधकार, उसके साथ साथ अब उसका जो उदासी थी वो भी बढ़ गई। एंड डिस्पेयर, डिस्पेयर यानी निराशा। अब वो हताश हो गया, निराश होने लगा, घबराहट होने लगी, खतरा सामने दिखने लगा, समझ नहीं आ रहा था क्या करें जंगल में। तीस क्रोनर तो जेब में रख लिया, कहाँ खतरे में फंस गया। यदि वो तीस क्रोनर नहीं लिया होता तो मैं मेन रोड पे ही चलता, एक आध दो RATTRAP बेच के कुछ कमा लेता जैसा मैं रोज करता था। यहाँ वो तीस क्रोनर मैंने क्या ले लिया, उसको लेके जंगल में घुस गया बचने के लिए, छुपने के लिए, और अब जंगल में भटक गया हूँ। यहाँ अंधेरा भी हो चला है, रास्ता समझ में नहीं आ रहा है, खतरनाक लग रहा है, और न जाने क्या क्या सोचने लगा। और इस सोच के साथ साथ उसकी निराशा, उसकी हताशा बढ़ने लगी। डिस्पेयर माने हताशा, डिस्पेयर यानी हताशा, ग्लूम मतलब उदासी। Finally he saw no way out, और अंत में उसने देखा अब कोई रास्ता नहीं, नो वे आउट, अब कोई रास्ता नहीं बचा बाहर जाने का। And he sank down to the ground, और जमीन पर बैठ गया, निराश होकर, थक कर, हताश होकर, उदास होकर, घबराहट में वो जमीन पर बैठ गया। She sat down on the ground, sank down on the ground. Sink मतलब डूबना, सैंक डाउन मतलब जमीन में बिल्कुल एक डूबे जैसा गिर गया, उतर गया, बैठ गया। टायर्ड टू डेथ, इतना थक चुका था मानो वो अधमरा हो गया है। टू टायर मतलब थका देना, थकान दाई, इतनी थकान दाई उसकी जो उसका दिन हो गया था कि मानो अधमरा हो गया था। Thinking that his last moment has come, और सोचने लगा शायद मेरा आखिरी क्षण आ गया है, अब यहीं मुझे मरना है। न रास्ता दिख रहा, न कोई दिख रहा, अंधकार अलग हो रहा है, भूख अलग लग रही है, थकान अलग है, और न जाने क्या क्या। So he was tired to death, अधमरा हो चला था थकान से। Sank down on the ground, जमीन पर लगभग गिर गया। Thinking that his last moment has come, और सोचने लगा मेरा अंतिम समय आ गया। बट फिर देखिए अब कहानी नहीं बदलती है। But just as he laid his head on the ground he heard a sound. To lay मतलब लेटना, लाई माने लेटना, उससे बना ले, लाई ले लेड। तो just as he laid his head, जैसे उसने अपना सिर लेटाया, ही हर्ड साउंड, उसे एक आवाज आई। देखिए कैसे फिर भाग्य उसका साथ देता है। अब उसे एक आवाज आती है, a hard regular thumping. Thump करना मतलब ऐसा मारना, हार्ड जोरों से मारते हुए, थम्पिंग रेगुलर मतलब लगातार कोई ऐसा थम्प कर रहा है, थपथपा रहा है किसी चीज को, किसी को जोर जोर से, ऐसी आवाज उसको आई। जैसे वो जमीन में लेटने के लिए गया और सिर उसने जैसी जमीन पे टिकाया, उसको थम्पिंग की आवाज आती है, कुछ आवाज आती है। और थम्प मतलब जोर जोर से पीछे से मारना। जस्ट एज ही लेड, जैसे ही वह लेटा, अपने सिर को उसने लेटाया, लाई लेड लेड, ले लेड लेड, ये दो शब्द है अलग अलग। टू ले एग मतलब अंडे देना और टू लाई माने लेट जाना, लेकिन पास्ट टेंस देखिए दोनों के क्या हैं। तो जैसे ही वो लेटा उसे थम्पिंग की आवाज़ आती है, तुरंत थोड़ा सा आशा की किरण जाग पड़ती है। There was no doubt as to what that was, उसको कोई शंका नहीं थी कि ये किस चीज़ की आवाज़ है, समझ गया किसकी आवाज़ है। There was no doubt as to what that was, कोई शंका नहीं थी कि किस चीज़ की आवाज़ है। He raised himself, to raise मतलब उठाना, उसने अपने को उठाया अर्थात खड़ा हुआ। Those are the hammer strokes from an iron mill, ये तो आयरन मिल का हैमर हथौड़ा पीट रहा है कोई, ऐसा लग रहा है, अर्थात आसपास कहीं पर आयरन मिल है, अर्थात आसपास कहीं पर आयरन मिल है, मतलब वहाँ लोग रह रहे हैं, कोई आदमी है जो थंप कर रहा है। बस मेरे को तो यही चाहिए, मेरे को ज़िंदगी बचाने के लिए कुछ तो आशा की किरण दिखी। अपने को उसने खड़ा किया, ही रेज्ड हिमसेल्फ, और महसूस किया कि ये तो आयरन की आवाज़ है, हैमर हथौड़े की आवाज़ है। He thought there must be people nearby, और जब वहाँ हथौड़े की आवाज़ आ रही तो आसपास लोग रह रहे होंगे निश्चित रूप से। There must be people nearby, nearby मतलब आसपास, आसपास लोग रह रहे होंगे। He summoned all his strength, to summon माने बुलाना, summon the officer, collector summoned the police commissioner, collector ने पुलिस एसपी को बुलाया। आई समन्ड ए प्यून, मैंने एक प्यून को बुलवाया। तो यहाँ पे he summoned what, he summoned all his strength, उसने अपनी पूरी शक्ति।
जब उसको लगा ना कुछ आवाज़ आ रही है, अरे आशा की किरण दिखी और उसको लगा कि आसपास कोई तो होंगे, तो उसने अपनी पूरी ताकत बुलाई, उठा and staggered into the direction of the sound और लड़खड़ाते हुए, टू स्टैगर मतलब लड़खड़ाते हुए जाना, लड़खड़ाते हुए आवाज़ की दिशा में चल पड़ा। क्यों लड़खड़ाते हुए? क्यों? थक गया था, निढाल हो चुका था, निढाल होकर तो वो लेट गया था। लेकिन अचानक जब आवाज़ आती है तो उस माहौल में वापस आशा की किरण जागती है, वो खड़ा होता है और आवाज़ की दिशा में चल पड़ा। टू स्टैगर मतलब लड़खड़ाना, in the direction of the sound. Sound of what? Sound of the hammer thumping something, किसी चीज को पीट रहा था हैमर, उस दिशा में वो चल पड़ा। क्यों? इस उम्मीद में कि वहाँ कोई न कोई आदमी तो होगा, मुझे कोई शरण तो मिलेगी, मुझे कोई खाने को तो देगा, और सबसे बड़ी बात मैं यहाँ सुरक्षित तो रहूँगा, इस जंगल से निकल के किसी के पास तो पहुंचूं। As soon as the young girl caught sight of him, as soon as मतलब जैसे ही, जैसे ही लड़की की नजर उस पर पड़ी, caught to catch sight of, नजर पड़ना। I have caught, I caught sight of that man, मेरी उस आदमी पर नजर पड़ी। I caught sight of that thief, मेरी इस चोर पर नजर पड़ी। तो यहाँ पर जैसे उस लड़की, साइट माने दृश्य और साइट माने नजर। Your eye sight is good, तुम्हारी आंख की जो दृष्टि है, नजर जो है बहुत तेज है, अर्थात नॉर्मल है। Your eyes are normal. So sight, S I G H T, और साइट माने दृश्य भी। Look at that sight so beautiful behind the mountain, पहाड़ों के पीछे का वो दृश्य कितना सुंदर है। तो यहाँ पर as she caught sight of that man, she went up to him and lifted his hat. वो उसके पास गई और उसकी टोपी को हटाया, क्योंकि टोपी से वो चेहरा ढक दिया था अपना, आंखें ढक दी थी उसने, सोने के लिए जा ही रहा था। उसने उसको, लड़की आई और उसने उसकी टोपी हटाई। She went up and lifted his hat. The man was evidently used to sleeping with one eye open. और ऐसा लग रहा था, एविडेंटली मतलब स्पष्ट दिखाई दे रहा था कि उस आदमी की एक आंख खोल के सोने की आदत थी। कई लोगों की होती है आदत ऐसी, तो एक आंख खोल के सोने की आदत थी। Used to sleeping, he used to sleeping with one eye open, एक आंख खोल के सोने की आदत थी। जैसे ही लड़की ने उसका हैट हटाया, ही जम्प्ड अप एब्रप्टली, मतलब अचानक, एब्रप्टली मतलब अचानक, वो अचानक उठा और उसके बाद seemed to be quite frightened. To frighten मतलब घबरा देना।
फ्राइटन माने घबरा देना। और वो आदमी घबरा गया। क्योंकि वो तो सो रहा था, सिर पे हैट रख लिया था अपने आँख के ऊपर, लगभग नींद में चला गया था। यहाँ आती ही लड़की और उसके हैट को हटाती है, जैसी हटाती आदमी घबरा जाता है। और घबराने का एक कारण और भी था, अनजान जगह थी। उसके अलावा उसको बार बार ये डर था कि कहीं मैं तीस क्रोनर के चक्कर में किसी की गिरफ्त में ना आ जाऊँ तो वो घबराहट भी रही होगी। तो जैसी हैट हटाया, घबरा के बैठ गया एब्रप्टली मतलब अचानक and seemed to be quite frightened और बहुत बुरी तरह घबरा गया था। अचानक ये घटना हुई तो घबरा गया। You look very frightened तुम बहुत घबराए हुए दिख रहे हो। I got frightened seeing the tiger tiger को देख के मैं घबरा गया। My friend gets frightened seeing the lizard मेरा मित्र जो है वो छिपकली को देख के घबरा जाता है। तो टू गेट फ्राइटेंड मतलब घबरा जाना टू फ्राइटन मतलब घबरा देना। So here what happened he got frightened बहुत घबरा गया। My name is Edla Wilmanson जैसे उठ के बैठा घबराहट में, तुरंत लड़की ने कहा, मेरा नाम एडला है, मेरा नाम एडला विलमनसन है। Said the young girl. My father came home and said that you wanted to sleep here in the forge tonight. मेरे पिताजी आए थे घर और फिर उन्होंने बताया कि आप यहीं फोर्ज में आज रात सोना चाहते हो। You want to sleep here tonight? And then I asked permission to come and bring you home to us. और फिर मैंने पिताजी से परमिशन ली कि मैं जाऊंगी और आपको घर लेके आऊंगी। ऐसा ही लड़की बोल रही है। लड़की ने जैसी हैट हटाया, ये आदमी घबरा के बैठ गया, ट्रैम्प चमक गया, थोड़ा चौंक गया। तो लड़की ने तुरंत अपना परिचय दिया कि मेरा नाम एडला है और पिताजी ने बताया कि आप यहाँ सो रहे हैं रात में फोर्ज में, तो मैंने उनसे अनुमति ली है कि आपको मैं घर लेके आऊँ। Permission to come and bring you home to us. I am so sorry, मुझे क्षमा करें। किस बात की क्षमा? आपको मैं जो उठाई हूँ, आपको जो नींद में मैंने खलल किया है, उसके लिए मुझे माफ़ी मांगे। लेकिन मैं तो इसलिए आई हूँ क्योंकि पिताजी ने मुझे बताया कि आप यहीं सोना चाह रहे हैं, लेकिन मैंने उनसे अनुमति ली है कि आप चलिए घर। Captain, that you are having such a hard time, I am so sorry captain.
I am very sorry कि तुमको इस दौर से गुजरना पड़ रहा है, आपको इस दौर से गुजरना पड़ रहा है uncle. I am so sorry that you are having such a hard time, कि आपको इस कठिन समय से गुजरना पड़ रहा है। मुझे अच्छा नहीं लगा। पिताजी ने कहानी बताई, किस्सा बताया, और उनको भी अच्छा नहीं लग रहा है कि नील्स ओलाफ की क्या हालत हो गई है। और उन्होंने कहा कि नील्स ओलाफ तो वहाँ पे सोने की जिद कर रहा था, मैं तो हर तरीके से मनाने की कोशिश किया, वो नहीं माना, तो मैं उनसे अनुमति लेके अब आई हूँ और मैं चाहूँगी कि आप चलिए मेरे साथ। And I am very sorry कि आपको तकलीफ में डाला। She looked at him compassionately. Compassion के, कंपैशन मतलब सहानुभूति पूर्वक, उसने सहानुभूति पूर्वक देखा। She looked at him, अर्थात ट्रैम्प को लगा कि ये लड़की जो है बड़े सहानुभूति से बात कर रही है। With her heavy eyes and then she notice, बड़े सहानुभूति पूर्वक अपनी आँखों से वो उसको देख रही थी और फिर उसकी नज़र पड़ी, उसका ध्यान गया। नज़र पड़ी का अर्थात कि उसने देखा और उसको लगा कि वो आदमी बहुत घबराया हुआ है। That the man is afraid. To be afraid मतलब घबराया होना, टू बी फ्राइटेंड यानी to be afraid. He looked afraid, घबराया हुआ दिखा। ऐसा देखा तो उसके मन में, लड़की के मन में कुछ लगा। Either he has stolen something or else he has escaped from jail. उसका व्यवहार देखकर लड़की को लगा कि या तो उसने कुछ चीज चुराई है। टू स्टील माने चोरी करना, स्टील स्टोल स्टोलन, या तो उस लड़की ने कुछ चीज चुराई है और या फिर वह जेल से भागा है। टू एस्केप मतलब भागना, निकल भाग, निकल भागना, वो जेल से निकल के भागा है। देखिए लड़की कुछ समझ रही थी कि कुछ तो गड़बड़ है। जिस ढंग से वो उठा, घबराया और जिस ढंग से उसकी प्रतिक्रिया थी, रिएक्शन था, वो बड़ा घबराया हुआ दिखा। तो लड़की को लगा कि या तो ये चोरी किया है कहीं से या भागा है। टू एस्केप मतलब निकल भागना। You escaped my attention, तो मेरी नज़र से बच निकले, मेरे ध्यान से तुम बच निकले, मतलब तुम बच गए। I escaped a major accident, मैं किसी तरह से एक मेजर एक्सीडेंट से बच निकला।
तो टू एस्केप मतलब बच निकलना। सो, कहीं से ये जेल से निकल भागा है। She thought, उसने सोचा, एंड एडेड क्विकली, और मन ही मन फिर ये कहा नहीं उसने, और फिर सोचने लगी, you may be sure captain that you will be allowed to have just as freely as you come. फिर उसने उसको कहा ये सोचते हुए कि कैप्टन ये सुनिश्चित है, you may be sure, बिल्कुल तय है कि you will be allowed to leave us just as freely as you came. तुमको मैं वैसे ही, हम लोग वैसे ही जाने देंगे जैसे तुम आए, खाली आए, स्वतंत्रता से आए, स्वतंत्रता जब तुमको लगेगा जाने का तुम चले जाना, हम तुमको रोकेंगे नहीं। और मन ही मन वो सोच रही थी कि या तो ये चोर है या जेल से भागा हुआ आदमी है, लेकिन क्या करती, उस बात को दरकिनार करते हुए, क्योंकि वो उसके पिताजी का पुराना सहयोगी था, ऐसा इसको लगा, उसने कहा कि कोई बात नहीं, आप चिंता मत करो, हम आपको रोकेंगे नहीं, आपकी जब जाने की इच्छा होगी तब चले जाना। Only please stay with us over Christmas Eve, केवल आप हमारे साथ क्रिसमस की शाम गुजारें बस। ओनली प्लीज स्टे, कृपया हमारे साथ रहें। कब? ओवर क्रिसमस ईव, ईव माने शाम, एंड ईव माने गर्ल भी होता है, लड़की को भी ईव बोलते हैं। तो यहाँ क्रिसमस ईव में आप बस हमारे साथ रह लो, फिर उसके बाद जब जाना हो जैसे जाना हो आप चले जाना। और ये समझना सरल था कि कुछ गलती तो हो गई है। When, and it was easy to understand that when he had seen the strange fellow in the uncertain reflection from the furnace, he might have made a mistake. But that now, when he stood there in a broad daylight, it was impossible to mistake him for an old acquaintance. बहुत लंबा वाक्य है। उसकी भौहें चढ़ गईं और जैसा मैंने बताया पकड़ मतलब, now why did he look at him with puckered brows? जैसा मैंने बताया पकड़ मतलब आ, आप समझ सकते हैं शिकन आ गई थी, कपड़ों में शिकन आती है, ऐसी चेहरे में शिकन आ गई थी। ब्राउ मैंने भौहें। He was not happy. उसको भले तैयार देखा, अच्छा देखा, अच्छे कपड़ों में देखा, स्टार कॉलर में देखा, स्टार मतलब कलफ, जिसे हम हिंदी में कहते हैं कलफ लगाना, तो कलफ लगी हुई कॉलर थी, सब कुछ अच्छा था, but he did not seem happy. अब क्यों? अब आयरन मास्टर क्या चाह रहा था? इतना बढ़िया तैयार हो गया उसका साथी पुराना, और इसके बारे में इतना सोच रहा था, अब जब वो सामने आता है तो खुश नहीं दिखाई दिया। जब स्ट्रेंजर सामने आता है, पेडलर आता है नाश्ते की टेबल पर, तो आयरन मास्टर का चेहरा कुछ और बदल गया, भौहें तरेर गई। He looked at him with puckered brow and it was easy to understand, और अब समझ गया चेहरे से, that when he had seen the strange fellow in the uncertain reflection from the furnace, अब वो समझ गया, it was easy to understand, अब वो समझ गया कि फर्नेस की रोशनी में जो चेहरा उसने देखा था रात में इस पेडलर का, that when he had seen the strange fellow, इस अजनबी को, उसका चेहरा उस फर्नेस के आग की लाइट में जो देखा था, तो शायद कुछ गलती हो गई। रात में लाइट में देख के उसने जो समझा, शायद कुछ गलत समझा था। He might have made a mistake, शायद कुछ गलती हो गई होगी उस समय। बट that now, लेकिन अब जो मैं देख रहा हूं, अब ये जो stranger, when he stood there in broad daylight, अब जब मेरे सामने दिन में खड़ा हुआ है, it was impossible to mistake him. अब यह असंभव है कि मैं कुछ गलती करूं फॉर एन ओल्ड एक्वाइंटेंस, और उसे अपना पुराना परिचित मानूं। अर्थात आयरन मास्टर समझ गया कि कल रात गलती हुई। वो जो फर्नेस की जो आग थी, उस आग की रोशनी में इस स्ट्रेंजर को मैंने देखा तो मुझे नील्स ओलाफ लगा। हो सकता है अब तय है कि वो गलती हुई, उस समय मैं गलत समझ गया, क्योंकि जो लाइट का रिफ्लेक्शन था, आग की रोशनी से जो दिखाई दे रहा था उसका चेहरा, उससे मुझे लगा कि ये मेरा पुराना सहयोगी नील्स ओलाफ है। लेकिन अभी मैं दिन में देख रहा हूं तो जो दिख रहा है सामने उसमें मैं गलती नहीं कर सकता, ब्रॉड डे लाइट है, इसमें तो वो मेरा पुराना परिचित तो लगा ही नहीं रहा है। He is not looking like Nils Olaf. It was impossible to mistake him. अब मैं गलती नहीं कर सकता, असंभव है अब गलती करना और ये सोचना कि ये कोई मेरा पुराना सहयोगी है। अर्थात अब सच्चाई सामने आ गई। अब आयरन मास्टर समझ गया कि कल गलती हो गई, ये अनजाना व्यक्ति है, अजनबी व्यक्ति है, जिसे मैं घर में नील्स ओलाफ अपना सहयोगी मान के ले आया हूं।
यहाँ तक अब आप देखते हैं कहानी में कितना बड़ा मोड़ आता है। Now you can understand how the story changes now. Iron Master had brought someone, someone home and sent his daughter to bring that man home, thinking that that man is my old acquaintance, someone I knew earlier. And he was having pity on him. उसको दया भी आ रही थी अपने इस पुराने परिचित की हालत देखकर। हाड़ मांस का शरीर कैसा हो गया, RATTRAP का काम कर रहा है, कुछ और देखना है इसके लिए, पता नहीं क्या क्या सोच रहा था। लेकिन अब जब देखा अपने सामने तैयार होके जब वो RATTRAPPER आया तो एकदम चौंक चौंक गया। चेहरे में उसकी लाइनें आ गई चिंता में कि अरे कल रात को मैं जो फर्नेस में देखा था, फर्नेस की लाइट में जिस आदमी को, उसको समझने में हो सकता है गलती हो सकती है क्योंकि रात थी, लेकिन यहाँ दिन में जो मैं देख रहा हूँ ये तो बिल्कुल अलग है, तो मेरा वो नील्स ओलाफ हो ही नहीं सकता। अब क्या करें? रात भर नील्स ओलाफ मान के उसको रखा, क्रिसमस आ गया है और क्रिसमस मनाने के लिए उसको रखा, और अब कहाँ फंस गया। तो अब कहानी दूसरा मोड़ लेती है। What does this mean? He thundered. तो थंडर मतलब जोर से चिल्लाना। क्या मतलब है इसका, इसका क्या मतलब है, ऐसा कह के वो जोर से चिल्लाया। अर्थात बीच में जो बात घटनाक्रम हुआ वो ऑथर ने नहीं बताया है, केवल डायरेक्टली आयरन मास्टर के चिल्लाहट को, गुस्से को उसने यहाँ बताया है। क्या मतलब है तुम्हारा? The stranger made no attempt to dissimulate. अब ये जो स्ट्रेंजर है इसने कोई प्रयास नहीं किया ध्यान बांट बटाने का, ना नुकुर करने का। मतलब अब इन दोनों के बीच में बहुत सी बातचीत हुई होगी जिसमें इसने पूछा होगा कि तुम कौन हो, क्या हो, मैं गलत समझ गया। इसने कुछ कहा होगा और उस बातचीत में ये जो उस बातचीत में ये जो आयरन मास्टर है उसका पारा चढ़ता गया, गुस्सा बढ़ता गया, क्योंकि उसको लगा बहुत बड़ा धोखा हो गया है। मैंने अपनी डॉटर को भी इसमें मदद के लिए कहा, अपने घर में इसको रखा, एक अनजाने व्यक्ति को, अपने कपड़े दिए, वैलेट से नहलवाया, तैयार करवाया, शानदार उसके कपड़े पहनवाया। ये सब धोखा हो गया किसी मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण।
तो वो एकदम ज़ोर से चिल्लाता है, क्या मतलब है तुम्हारा? The stranger made no attempt stranger ने कोई प्रयास नहीं किया अब भटकाने का। अब वो सीधा सही बात पे आ जाता है, सच्चाई बताने पे आ जाता है। He at once he says at once that the splendour had come to an end उसे लग जाता है कि जो शान शौकत है स्प्लेंडर मतलब शान शौकत, ये जो शान शौकत है जो उसे रात भर में मिली it has come to an end he feels that उसको अब लग जाता है कि अब ये शान शौकत अब समाप्त, यहाँ पे ख़त्म हो गई। कहाँ पर? अब सच्चाई सामने आ गई है। It is not my fault sir और ऐसा कह के वो कोशिश करता है समझाने की आयरन मास्टर को, क्योंकि आयरन मास्टर का गुस्सा बढ़ते जा रहा था। आयरन मास्टर अपने को कोस रहा था। आयरन मास्टर को लग रहा था इसने मुझे बेवकूफ़ बनाया। आयरन मास्टर के दिमाग में बहुत सारी चीज़ें आने लगी कि इसने मेरा घर देख लिया है, अब ये पता नहीं चोर चक्का कौन है, इसको मैंने दुनिया भर का सादर सम्मान दिया सब, क्रिसमस के लिए इसको रोक के रखा हूँ और पता लग रहा है ये तो कोई दूसरा आदमी ही निकला। तो गुस्सा उसका बढ़ते जा रहा है, उसी में चिल्लाता है कि what do you mean, क्या मतलब है तुम्हारा? तो ये कहता है मैंने सर आपको धोखा नहीं दिया, ये मेरी गलती नहीं है, it is not my fault. Stranger कहता है मैंने आपको धोखा नहीं दिया, मेरी गलती नहीं है। I never pretended to be anything but a poor trader. To pretend करना मतलब दिखावा करना। मैंने कभी भी गरीब धंधा करने वाले के अलावा और कुछ दिखाने की कोशिश नहीं की आपको। मैं तो शुरू से रैग्स में, फटे कपड़े में हूं आपके सामने। मैं RATTRAP मेरे चेस्ट में लटका हुआ है, बाल वगैरह सब मेरे छितरे हैं, मैंने कोई बात छुपाई नहीं है आपसे। I never pretended. Pretend करना मतलब दिखावा करना। Don't pretend to be innocent. सरल सीधा सच्चा दिखने का दिखावा नहीं करो। You are the thief, तुम ही चोर हो। Don't pretend to be don't pretend to be a big officer. बड़ा अधिकारी बनने का दिखावा मत करो। Don't pretend, दिखावा करना।
अब यहाँ पर what does this mean? The stranger made no attempt. It is not my fault sir. मैंने बिल्कुल कुछ दिखावा नहीं किया सर, मैंने कुछ गलती नहीं की है। I never pretended, मैंने कोई दिखावा नहीं किया, मैं तो लगातार पुअर ट्रेडर ही बना था। And I pleaded and begged to be allowed to stay in forge. To plead करना मतलब आ, बहुत विनती करना। मैं तो बारंबार आपसे विनती कर रहा था। बेग करना मतलब भीख मांगना, भीख मांग रहा था कि मुझे यहीं फोर्ज में रहने दिया जाए। मैं तो बार बार आपसे अनुरोध कर रहा था, दया की मैं विनती कर रहा था कि मुझे यहीं रहने दिया जाए। I pleaded and begged to be allowed to stay in the forge, but no harm has been done. लेकिन सर फिर भी कुछ बुरा नहीं हुआ है, यानी मैंने कुछ गड़बड़ नहीं किया। एक तो मैं आपको शुरू से कह रहा था कि मैं गरीब आदमी हूँ, दिख रहा था, मैंने कोई दिखावा नहीं किया। उसके बाद मैं आपको बार बार कह रहा था मुझे यहीं सोने दो, यहीं रहने दो, लेकिन आप जिद्द में ले आए मुझे। लेकिन फिर भी कुछ बुरा नहीं हुआ है। No harm has been done. At worst I can put on my rags again and go away. हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा कि मैं अपने चीथड़े कपड़ों को फिर से पहन लूँ और यहाँ से चला जाऊँ, इतना मैं कर सकता हूँ। एट वर्स्ट, ज़्यादा से ज़्यादा। एट वर्स्ट मतलब ज़्यादा से ज़्यादा I can put on my rags. और क्या कर सकता हूँ इसके अलावा और कुछ नहीं कर सकता मैं। मैंने कोई गलती नहीं की, कोई अपराध नहीं किया, मैं तो बार बार आपको कह रहा था मुझे यहीं सोने दो। So at worst I can put on my rag. Put on मतलब पहनना। Put on your shoes, put on your socks, put on your shirt, अपना शर्ट पहनो। वियर your shirt नहीं कहते, put on your shirt. Wear your socks, सामान्यतः पुट ऑन कहते हैं, पुट ऑन। तो यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा यही मैं कर सकता हूँ कि मैं अपने चीथड़ों को वापस पहन लूँ और यहाँ से चला जाऊँ। इस पर आयरन मास्टर ने कहा ठीक है, हेजिटेटिंग ए लिटिल, थोड़ा सा हिचक के साथ। टू हेजिटेट मतलब हिचकना, थोड़े से हिचक के साथ आयरन मास्टर ने क्या कहा? It was not quite honest either, लेकिन तुम बिल्कुल सच्चे भी नहीं थे एकदम। It was not quite honest either, हाँ तुमने इतना स्पष्ट भी नहीं कहा था।
ऐसा कह के बात आगे बढ़ी और उसने कहा you must admit that तुम्हें मानना पड़ेगा कि तुम आ, तुमने बहुत जिद करके नहीं कहा कि नहीं मैं नील्स ओलॉफ नहीं हूँ। And I should not be surprised if the sheriff would like to have something to say in the matter. Sheriff मतलब होता है महापौर जैसा, ऐसे शहर का मुखिया, उसे कहते हैं शेरिफ, राजनीतिक मुखिया। तो वो कहते हैं कि तुम्हें मानना पड़ेगा कि तुमने पूरी सच्चाई से नहीं कहा था, कुछ बात छुपाई थी, जोर देकर तुमने नहीं कहा कि मैं नील्स ओलॉफ नहीं हूं। और मुझे आश्चर्य नहीं होगा, I should not be surprised, मुझे आश्चर्य नहीं होगा यदि शेरिफ जो हैं वो कुछ और इस मामले में कर बैठे, अर्थात तुम्हारे साथ कुछ कार्रवाई कर देंगे तो मुझे आश्चर्य नहीं होगा। ऐसा कह के उसने चेतावनी दी। किसने? आयरन मास्टर ने। किसको? पेडलर को, RATTRAP सेलर को, कि यदि शेरिफ को पता लगा तो हो सकता है कुछ और कर बैठे। The tramp took a step forward. ऐसा सुनने पर ट्रैम्प एक कदम आगे आता है and struck the table with his fist. Fist यानी मुट्ठी। एक कदम आगे आया और उसने टेबल पर मुट्ठी मारी। Struck the table, to strike से बना struck, strike, struck, struck. Strike मतलब हड़ताल और टू स्ट्राइक माने मारना। He struck a blow on my back, उसने मेरी पीठ पे एक मुक्का मारा। तो यहां पर क्या हुआ, जैसे ही आयरन स्मिथ ने कहा कि यदि शेरिफ को पता लगेगा, आयरन मास्टर ने कहा कि जैसे ही शेरिफ को पता लगा कि ऐसा कुछ तुम गड़बड़ किए हो या ऐसी कुछ घटना हुई है तो वो कहीं कुछ और ना कर बैठे तुम्हारे साथ, या नहीं तुमको धमकाया उसने एक तरीके से। उसने कहा कि तुम शेरिफ हो सकता है तुमको पनिश करे। ऐसा सुनते ही ट्रैम्प जो है वो अपनी कुर्सी आगे किया, टेबल पे हाथ मारा, मुक्का मारा और कहा, now I am going to tell you, अब मैं आपको बताता हूँ Mister Iron Master how things are, सच्चाई क्या है अब मैं आपको बताता हूँ। How things are मतलब चीज़ें कैसी हैं ये मीनिंग नहीं है यहाँ पे, इसका अर्थ हुआ सच्चाई क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ, now I am going to tell you Mister Iron Master how things are, he said. अब मैं आपको बताता हूँ कि सच क्या है। और फिर वो आगे कहता है, this whole world is nothing but a big rat trap. यहाँ पे वही बात कहता है जो उसने पहले कही थी, ये दुनिया कुछ नहीं है, एक बड़ा RATTRAP है, एक बड़ा जाल है। All the good thing that are offered to you are nothing. जो भी अच्छी चीज़ आपको ऑफर की जाती है आपको पेशकश की जाती है जो भी अच्छी चीज़ की, वो कुछ नहीं है बल्कि cheese rinds and bits of pork. वो मानो चीज़ है और मानो वो सुअर का मांस, जिसे चूहे को फंसाने के लिए ट्रैप में डाला जाता है। वही अपना फिलॉसफी को जो पहले उसने कहा था उस फिलॉसफी को यहाँ पे फिर दोहराता है। तो कहता है आयरन मास्टर, अब मैं सच्चाई बताता हूँ, सच्चाई क्या है, दुनिया कैसी है। पूरी दुनिया जो है वो RATTRAP की तरह है, बड़े RATTRAP की तरह, जिसमें आपको जो भी दिया जाता है, आपको जो भी पेशकश की जाती है, वो कुछ नहीं है बल्कि मानो चीज़ हो या पोर्क हो। और किस लिए पेशकश की जाती है? To drag a poor fellow into trouble, गरीब लोगों को परेशानी में खींचने के लिए, परेशानी में डालने के लिए। ड्रैग करना मतलब खींचना। He drag me, the police drag the criminal to the jail, उसको गला पकड़ के खींच के ले गई। ड्रैग करना, खींचना। Don't drag on with the story, कहानी को लंबा मत खींचो। यहाँ भी ड्रैग शब्द आ गया, और पहले भी मैंने एक शब्द और यूज किया था, कहानी को लंबा मत हाँको। Please go back to that part and compare the two words. The drag, he dragged on with the story, वो कहानी को लंबा खींचता चला गया। तो यहाँ पे कहता है कि लोगों को पोर्क और चीज़ के रूप में कुछ दिया जाता है, लालच दिया जाता है, और गरीब लोगों को, पुअर फेलोज को परेशानी में डाल दिया जाता है, ऐसा करके गरीब लोगों को। And if the sheriff comes now and locks me up for this, और यदि शेरिफ अब आता है और मुझे लॉक करता है, जेल में डालता है, गिरफ्तार करता है। लॉकअप मतलब गिरफ्तार करना, ताला लगाना, दरवाजे में ताला लगाना। और यदि मुझे गिरफ्तार करता है, then you Mister Iron Master must remember that a day may come when you yourself may want to get a piece of pork and then you will get caught in the trap. अब जैसे ही आयरन मास्टर ने कहा कि कहीं शेरिफ को पता लगा तो आपकी हालत ख़राब कर देगा, कहीं आपको गिरफ्तार ना कर दे, ऐसा सुनते ही ट्रैम्प को गुस्सा आ गया। उसने कुर्सी आगे खींची, टेबल पे मुक्का मारा और कहा, ये दुनिया जो है सच्चाई अब मैं बताता हूँ आपको आयरन मास्टर कि सच्चाई तो यह है कि दुनिया बहुत बड़ी बिग RATTRAP है और उस ट्रैप में पोर्क और इसके लालच में गरीब लोगों को खींच लिया जाता है, फंसाया जाता है। खींचना मतलब फंसाना, गरीबों को फंसाया जाता है।
जैसे मैं फंस गया हूँ और फंसाया जाता है और उनके साथ दुर्व्यवहार होता है। और यदि आयरन मास्टर याद रखो, यदि शेरिफ आता है यहाँ जैसा आप बोल रहे हो और मुझे कहीं गिरफ्तार करता है, तो एक दिन आएगा जब आप भी, आपको भी कोई चीज और पॉर्क ऑफर करके अपने जाल में फंसाएगा। Want to get a piece of pork and then you will get caught, और आप भी उस जाल में फंस जाओगे, इन द ट्रैप। और ऐसा कह के अपनी बात जैसी खत्म करता है, आयरन मास्टर जो है वो हंसने लगता है। Iron master began to laugh. इतनी बड़ी बात स्ट्रेंजर ने कही तो आयरन मास्टर को हंसी आ गई, उसको हल्के में लिया। बात बहुत महत्वपूर्ण थी और इसने भी धमकी दी कि यदि मेरे पास शेरिफ आया और उसने मुझे गिरफ्तार किया तो याद रखना एक दिन आप भी ऐसे ही जाल में फंसोगे, आपको भी कोई लालच देगा, आपको भी कोई पॉर्क और चीज़ के रूप में कोई पेशकश देगा और उस पेशकश के लालच में ज़िंदगी में आप भी फंसोगे। You will get caught, और इस जाल में आप फंस जाओगे। That was not so badly said my good fellow. अब ये आयरन मास्टर जो हंसा, उसने कहा ये तुमने इतने बुरे तरीके से नहीं किया। कहा that was not so badly said my good fellow, मेरे प्रिय दोस्त, ये तुमने बड़े हल्के तरीके से कह दिया।